करेंगे strength, stress और types of stress के बाड़े में चलिए सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि strength होता क्या है the strength of the material may be defined as the maximum resistance which a material can obtain to the externally applied load इसका मतलब हुआ कि जब मेरे पास को अभी material है उसमें हम load apply करते हैं तो हम उसमें कितना load apply करें कि वो सह सके उसके सहने की छमता को क्या करते हैं हम लोग strength करते हैं ठेक अब stress, stress is the internal resistance per unit area of cross-sectional obtained by the body against the deformation तो stress को हम लोग क्या करते हैं कि sigma से denote करते हैं तो stress equal to होता है P by A ठीक जहां पे sigma होता है stress और उस P को हम लोग लिखते हैं load या force और यह जो होता है area of cross-sectional कि या कितना area पे मेरा force लग रहा है ठीक है तो हम जब stress को हम define करेंगे तो stress equal to P upon A यह हम लोग लिखते हैं इसका SI unit होता है Newton per meter square या Newton per mm square या kilo Newton per meter square अब हम लोग चलते हैं types of stress के बारे में कि कितने परकार के stress होते हैं तो मेरे पास होता है two types के stress होता है जिसको हम एक बोलते हैं direct stress और दूसरा हम लोग कहते हैं share stress तो further direct stress को दो भाग में बार देते हैं tensile stress and compressive stress चलिए सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि direct stress होता क्या है when a force is applied perpendicular to the cross section of the member of the stress induced is known as direct stress जब हम किसी बड़ी perpendicular हम लोग क्या करते हैं perpendicular force applied करते हैं तो इसमें stress produce होता है induced होता है इसको हम लोग कहते हैं direct stress जिसे माल लीजिए कि मेरे चलिए हम लोग diagram के द्रूश मासते हैं माल लेजिए मेरे पास एक बड़ी है जब हम इसको force लगाते हैं तो क्या होता है कि area of cross sectional क्या होता है यहाँ पे मेरा stress induced होता है और जब हम force कब लगा है 90 degree के along जब हम 90 degree के along लगाते हैं तो मेरा क्या होता है यहाँ पे stress produce होता है ठेक अब उसके बाद चलते हैं direct stress के हम लोग types के पार में तो हम लोग पहले बोल चुके हैं कि two types के होते हैं एक होते हैं tensile और दूसरा होते हैं compressive stress हम लोग पहले बात करते हैं tensile stress के बारे में when an axial pull is applied on the cross sectional area of a body the stress induced is known as tensile stress देखें tensile stress कहने का ताकपड़ी है जब हम माल लिए हम क्या करते हैं कोई एक मेरा body है A B C D माल लिए मेरा एक कोई body है ठेक है जब हम इसके opposite force लगाते हैं जब हम इसके opposite force लगाते हैं जिस उसके कारण जो मेरा stress produce होता है उसको हम लोग बोलते हैं tensile stress देखो tensile stress के कारण मेरा कुछ effect produce होता है कि उसके कारण क्या होता है the effect of the tensile stress is to increases the length of the body जब हम लोग इस पर load लगाते हैं tensile load लगाते हैं तो मेरा क्या होता है body increase हो जाता है जैसे कि A dash B dash C dash D dash मेरा body increase हो जाता है और जो इसका जो height है वो क्या हो जाता है decrease हो जाता है देखे हम इससे दरसाथ चुके हैं कि यह जो actual length जिसको बोलते हैं यह L है और changing length हम लोग डेल लेक लिए हैं ठेले हैं लेक चिको हैं उसके बाद हम लोग चलते हैं compressive stress compressive stress होता क्या है चले इसके बाद हम जानते हैं stress इसका मतलब है यह इसे हम मेरे पास कोई बढ़ी है मालेजी मेरे पास यह कोई बढ़ी हुआ जब हम इसको पूस करते हैं इसको तो अपोजिट फोर्स लगाते हैं, जब इसमें अपोजिट फोर्स लगाते हैं, तो इसका क्या होता है, लेंथ मेरा क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, और इसका जो हाइट होता है, जो मालेज़ को भी हम metal लेंगे, जब हम boost करेंगे, तो इसका length decrease हो जाएगा, बट, लेकिन इसका height क्या हो जाएगा, increase हो जाएगा, तो, तो इसके कारण जो, compressive load के कारण जो मेरा stress उत्पन होता है, उसको बोलते हैं, हम लोग compressive stress, इसका effect क्या है, जब हम compressive load हम यहाँ पर लगाते हैं, तो इसका क्या हुआ, कि इसका length क्या हो जाता है, decreases हो जाता है, पहले मेरा था length L, उसके बाद मेरा हो गया, del L, चलिए, अब उसके बाद चलते हैं, share stress, share stress होता क्या है, when two equal and opposite force are applied tangentially to the cross-sectional of a body, the stress induced in known as share stress, जैसकि माल लेजिए, मेरे पास एक क्या है, एक body है, एक fix होता है, यहाँ पर मेरा एक force भी लगड़ा है, जब यह मेरा force पर do equal and opposite force, ठीक है, एक force इधर लगड़ा है, एक force इधर लगड़ा, इस force के कारण, जो मेरा stress induced होता है, इस body पर, इसको बोलते हैं, हम लोग, share stress, ठीक है, हम लोग share stress को, हम लोग क्या बोलते हैं, tangential stress बोलते हैं, तो हम लोग, tangential stress बोलते हैं, तो हम लोग जानते है, stress is equal to क्या होता है, force by area, तो, यहाँ पर देखिए, share stress, share stress को, हम लोग D not करते हैं टौ से टौ इस इकोल टू से फोर्ष अपोन से एरिया जिसको हम लोग बोलते हैं पी अपोन ए ये था मेरा टाइपस ओफ एस्ट्रेस और एस्ट्रेंद क्या होता है टाइप ओफ एस्ट्रेस क्या होता है इसके बारे में चले थैंक्यो वीडियो देखने के लिए